Lord Krishna Naman my all sweet dear student, Lord Krishna Naman to all. प्यारे विद्यार्थियों, अब हम बात करते हैं डिस्पर्सन ऑफ light की। आपके सामने एक प्रिज्म है जो ट्रायंगुलर शेप में है। जब भी आप इसके ऊपर इंसिडेंट रे डालेंगे तो कहीं ना कहीं ये रे को क्या कर देगा, मोड़ देगा। रे को क्या कर देगा, मोड़ देगा। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, सामने की तरफ आपका एक प्रिज्म है और प्रिज्म में जब भी आप क्या करेंगे, कोई मान लिया ये कोई आपकी एक रेज है, जैसे ही कोई रे आपके यहाँ पे पड़ेगी ये क्या कर देगा, ऑटोमेटिकली एक नॉर्मल पैदा कर देगा। क्या पैदा कर देगा, नॉर्मल। अब मान लिया ये आने वाली रे इंसिडेंट रे है, अब ये क्या करेगा, यहाँ पर इसे सीधा जाना चाहिए था, लेकिन ये सीधा नहीं जाएगा, ये बेंड हो जाएगा। अब ये बाहर का जो मीडियम था ये रारेर मीडियम था, रेरर। अंदर वाला मीडियम कौन सा हो गया, डेंसर मीडियम हो गया। अभी जैसे यहाँ पे टकराएगा आके, यहाँ फिर से एक नॉर्मल पैदा कर देगा। क्या पैदा कर देगा, नॉर्मल। ठीक है, अब जैसे नॉर्मल पैदा करेगा, अब चूंकि ये डेंसर मीडियम में है तो अब इसे कैसा जाना चाहिए था, ऐसे इसे सीधा जाना चाहिए था, लेकिन ये नॉर्मल से दूर हट जाएगा। क्या हो जाएगा, नॉर्मल से दूर हट जाएगा, यानी कि इस तरह से। यानी कि देखो आने वाली जो रेज थी, ये रेज आने वाली थी यहाँ पर अंदर गई और टकरा के बाहर चली गई। ये तो आपका सिंगल रे का था, मान लिया कि ये आपका सिंगल कोई भी एक कलर की रे है, लेकिन आपको पता होना चाहिए प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ पर ये रेज अगर मान लिया ये रेज आपकी कैसी है, श्वेत प्रकाश की है, वाइट रे है। कैसी है, वाइट रे, और श्वेत प्रकाश की है तो श्वेत प्रकाश तो आपको पता ही है सेवन कलर का मिक्सचर होता है। तो यहाँ पर क्या होगा, सात अलग अलग कलर होंगे, एक दो तीन पाँच छ सात। कौन कौन से कलर होंगे वो देख लो आप। B I B G Y O R, yellow, orange और रेड। ये सात अलग अलग कलर होंगे इस तरह से। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पर आपकी जो आने वाली रेज थी वो यहाँ पे कितने रंग में बट जाएगी, सात रंग में बट जाएगी। ठीक है, क्यों बट गई, क्योंकि ये कहीं ना कहीं किससे आए थे, व्हाइट रे से आए थे, व्हाइट रे से आए। व्हाइट रे ने सात रंगों में से अलग अलग बांट दिया। ठीक है स्टूडेंट, तो आई थिंक आपको ये समझ में आया होगा डिस्पर्सन ऑफ light. ठीक है स्टूडेंट।
Light travel with a speed of three into ten to power eight metre per second in vacuum, यानी कि प्रकाश जो है वैक्यूम में भी ट्रेवल कर सकता है, ठीक है, ऑफ और एयर में भी। It can travel through any transparent medium, किसी भी पारदर्शी माध्यम में जो प्रकाश है वो ट्रेवल कर सकता है। When light enter one medium from another it speed change, जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में लाइट जाती है तो इसका जो स्पीड है, इसकी जो वेलोसिटी है वो बदल जाती है। Due to this change in speed its first change and so it bend, इसलिए ये मुड़ जाती है। The phenomena of bending of light while traveling from the one medium to another is called refraction. यानी कि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर जब लाइट मुड़ जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं, प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। नहीं सॉरी, प्रकाश का परावर्तन कहते हैं, परावर्तन, ठीक है, प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। When light is made up of seven colour, यहाँ पे सात रंग हैं, आप जल्दी से इनके नाम लिख के हमें बताइए, ठीक है। Uh, as light of the seven color reach the eye at the same time together it give us impressions of seeing uh, white light, यानी कि जो आने वाली किरण थी वो श्वेत प्रकाश की किरण व्हाइट लाइट थी, तो uh, ये व्हाइट लाइट सेवन कलर में डिवाइड हो जाएगी। व्हाइट लाइट is colourless, यानी सफ़ेद जो प्रकाश होता है वो कलरलेस होता है। आपकी देखो चारों तरफ जहाँ आप बैठे हैं वहाँ हर जगह क्या है, व्हाइट लाइट है। However as uh, white light enter a different medium, light is different colored bent by the different amount, thus the uh, seven color of uh, white light get separated, यानी कि सात रंग अलग-अलग हो जाते हैं यदि हम इसे प्रिज्म से गुजार देते हैं। The splitting up of white light into its constituent color is called dispersion. तो व्हाइट लाइट का अपने अलग-अलग रंगों में बट जाना, डिवाइड हो जाना डिस्पर्सन कहलाता है। In activity 8, uh, um, light from the torch get reflected at the water surface first and uh, different color of white light get separated. Uh, आपने बेटा uh, इंद्रधनुष के बारे में जानते होंगे, है ना, रेनबो जो होता है इंद्रधनुष, उसमें भी अलग-अलग कलर होते हैं। वो इसीलिए होता है क्योंकि uh, जो आपके पास uh, वाटर वेपर जो कि आइस बन चुका होता है उस पर जब भी लाइट गिरती है तो वो स्प्लिट हो जाती है, ठीक है। These light of different color are then reflected by the mirror and are reflected again as they move out of the water into air. Thus the light of white light, uh, are uh, seen on the wall. The band of seven color is called spectrum. ये अलग-अलग जो रंग होते हैं इन्हें हम स्पेक्ट्रम कहते हैं। तो यहाँ पर जो था B I V G Y O R, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, यहाँ लिखा है देखो violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red in order, ठीक है। तो प्यारे विद्यार्थियों आप इस जान गए हैं। अब यहाँ पे एक बार एक्टिविटी और देख लीजिए, ठीक है। ये एक्टिविटी आपकी एक्टिविटी नंबर एट है, इसे आप देख लीजिए।
So dispersion of white light, take some water in a rectangular plastic. आप यहाँ पे इसका यूज कर सकते हैं, यदि आपके पास सारा का सारा इंस्ट्रूमेंट है तो आप इसको वीडियो बना सकते हैं इसके लिए। Put it in the sun and wait till the water is still, then pour one or two drop of oil on the top of the water surface. आप एक दो पानी की बूंद डाल देंगे। Do you see some colours of the rainbow on the surface of the water. तो पानी की बूंद आप जैसे ही बूंद डालेंगे ऑयल की, तो आपको ऐसा लगेगा कि वहाँ पे कलर जो हैं वो डिस्पर्स हो रहे हैं। अभी आप ऐसा कर सकते हैं, आप इसकी वीडियो बना सकते हैं। Next, place a plane mirror leading on the one side of the through such that is make an angle of 45 with the side. Make sure the mirror faces white wall close by the part of mirror should be uh, below the water surface and a part above. Focus a shining torch white LED at the portion of mirror below the water. Change the angle of the torch white LED slowly. So do you notice some color on the wall when the torch white LED is, uh, shown a particular angle? Do you uh, bend the seven color? तो यहाँ पर भी, यहाँ पर भी सात रंग जो हैं यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे आपको, है ना, अगर आप इस तरह से करते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, आप इस एक्सपेरिमेंट को कर सकते हैं, ठीक है। Okay, thank you.